दोस्तो आज हम बनाएंगे मिल्क पराठा पराठे तो आप बनाते ही रहते हैं आपने आज तक ना जाने कितनी तरह के पराठे बनाए वह खाए होंगे लेकिन क्या कभी मिल्क स्टफ पराठा खाया है नहीं न आज मैं आपको मिल्क को स्टफ करके पराठा बनाना बताऊंगे यह पराठा बहुत ही टेस्टी बनता है इसको बच्चे बहुत शोक से खाएंगे क्योंकि इस मज़िदार पराठे की स्टेफिंग मैंने मिल्क पाउडर और चीनी से बनाई है इसका फिलेवर बहुत अच्छा लगता है इस पराठे को आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी बना कर दे सकते हैं तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं टेस्टी वा यम्मी मिल्क पाउड़ा मिल्क पराठा बनाने के लिए ये मैंने एक कप मैदे लिया है मैदे को मैंने चान लिया है और इसमें दो चुटकी नमक डाल ले और एक चमच देजी घी डाल ले नमक और घी डालकर इने चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर ले ताकि घी और नमक मैदे में अच्छे से निक्स हो जाए आप चाहे तो मैदे में गी की जगा रिपाइंड ओयल भी डाल सकते हैं जील टाने पाने लिए अधाट गूंद लेगा अगर आप सद्धियों में आटा गूंद रहे हैं तो पानी तो जोड़ा गूना ले लेड़े का कि अभी गर्मिया चल रहा है इसलिए मैं ताजे पानी से का अच्छ िहार तेर कर लिया एक के ओपर सेख़कासर घी लगा निए देखे में मिनेश को पर अच्छे से कई लगा दिया है अब मिनट के लिए डखकर रख देंगे ताकि हमारा आठा चैसे साथ हो जाए इस स्टफिंग बनाने के लिए मैं दो टेबली स्पून में पाउडर ले रहीं और इसमें दो टेबली स्पून पे सीवी चीनी डाल दे इसमें बढ़िया प्लेवर देने के लिए मैं इसमें एक चोथ बनाने के लिए हमारी मिल पाउडर की स्टफिंग बनकर प्यार है मुझे आठे को रखे हुए 10 मिनट पूर गए है अब हम आठे को हलका से पंच कर लेंगे आठे की तीन लोइ बणा लें अब हम इना बेल लें कि लोगी Allah पर सुख़ मैदा लगा है हम इसको रोटी की तरह बेल लेंगे बेल लोगा अब हम इसके उपरिय तेल लहा मैं इसके उपर देशी घी लगा रही हूँ, आप चाहें तो ओइल भी लगा सकते हैं मैंने पूरी रोटी पर अच्छे से घी लगा लिया है, अब हम इसके उपर स्टफिंग की एक लेयर बना लेंगे मैंने मिल पाउडर की इसके उपर एक अच्छे सी लेयर बना ली है स्टफिंग अच्छे से डाले ताकि पराठे में मिल पाउडर का स्वाथ बढ़िया आए अब हम रोटी को इसक्वेर शेप में फोल्ड करनेंगे इस तरह से हम उठाले और इसको इस तरह से रग दे है और इस तरह से उठाते हुए इसको एक दूसरे में पकी है अब हम इस पर सूखा मेदा लगा लेंगे अब पराठी को स्क्वेर शेप में बेल लें इस बार हमें रोटी को मीडियम बेलना है इस तरह से बेलने से रोटी में लेयर बन जाएगी और हमारी स्टपिंग भी अच्छे से सील हो जाएगी कि देखे हमारे रोडी बिलकरत ही आरह तवे को गयस पर गर्म करने तवा गर्म होने कर से पर कर दें इसमें नाकर दूड़े थोड़ी देरमे पाराठी को पिलड़ दे पराठी को दोनों तरथ से सील हूँ भी पी नंहीं में जालें जिर और तवे पर 2 टेबल स्पून गीर ल से ऐसा करने से इसका 組रीवर बढ़ जाएगा और उपनी लेयरं क्रेस्पी होगी और अंदर से एक दोर रहेगा तो पना तरफ कि अठ他們 करने यह यह देखे है फ्रक्राठा दोंतलं से कितना अच्छे से आउआ हुआ है इसी तरह सम बाग Route आए कि दो मिल्क पाउडर की स्टेफिंग से बना ये मज़िदार बराजा सभी को लुभा लेता है